So hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ milk shake. ये dark chocolate milk shake है। तो मैं इसको बताती हूँ। देखिए, मैंने बनाकर इसकी फ़ोटो ली है। तो देखिए ये कैसा बना हुआ है, देखकर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आइए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं, मैं बताती हूँ। ये मैंने हर एंगल से इसकी फ़ोटो ले ली है। ये देखिए, दिखाने के लिए कि ये कैसा बना है। तो ये लग रहा है बिल्कुल market जैसा और टेस्ट भी इसका उतना ही अच्छा है जितना हम लोग जैसा बाहर पीते हैं। तो आइए मैं बताती हूँ मैंने क्या क्या लिया है।
तो आज हम बना हमारा milk shake.
तो ये मैंने ले लिया है,
तो ये है कॉफ़ी है
ये मैंने कॉफ़ी पाउडर लिया है, ये नेस्कैफ़े है, ये कोको पाउडर है और ये चीनी है और ये मैंने आइस ले ली है, आइस क्यूब्स हैं।
और ये मैंने और ये
और ये मैंने ले लिया है अपना जूसर जार और ये मैंने लिया है इसमें मिल्क।
इसमें और ये मैंने ले लिया। तो आइए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो मिल्क के बगैर तो ऑब्वियसली ये नहीं बनेगा। तो अब मैंने क्या किया, एक छोटा सा कप लिया है, उसमें हम डालेंगे एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर और दो चम्मच चीनी डालेंगे। ये दो चम्मच मैंने चीनी ले ली है। अब इसमें एक चम्मच जो है गुनगुना पानी डालें या नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं, पानी ठंडा नहीं होना चाहिए। उसको डाल के हम इस कॉफ़ी और चीनी को मिक्स कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि अगर ये डायरेक्टली उसमें मिल्क में ऐसे ही हम लोग डाल देंगे तो ठीक से इसका जो कलर है वो नहीं आएगा और जो हमारा जो उसमें झाग उठता है वो झाग भी नहीं होगा। तो इसको हम पहले अच्छे से इसमें मिक्स कर लेते हैं। तो इसको थोड़ी देर तक हम अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे, चीनी को हम इसमें अच्छे से घोल लेंगे। देखिए मैं घोल रही हूँ, इसमें पाँच छः मिनट का टाइम लगेगा जिससे जो चीनी हमारी जो है वो अच्छी तरह घुल जाए। तो मैंने उसको अच्छे से फेंट लिया है। अब हम अपना जार ले लेंगे। तो ये जार मैंने ले लिया है, इसमें मैंने दूध और एक चम्मच अपना कोको पाउडर डाला है और जो मैंने मिक्सचर बनाया था अपना कॉफ़ी का, डेढ़ चम्मच हम वो डालेंगे और दो चम्मच मैं चीनी डालूँगी। इसके बाद इसमें आइस क्यूब्स डाल देंगे। तो ये देखिए कोको पाउडर है, ये एक चम्मच डाला है मैंने और ये हर्शीज सिरप है, इसको भी हम दो चम्मच तक डाल देंगे इसमें भरकर।
ये हमारे आइस क्यूब्स हैं, इनको भी हम डाल देंगे। जितना ठंडा आपको चाहिए आप उस हिसाब से आइस डालें। और ये मेरा जो कॉफ़ी का मिक्सचर है, ये भी मैंने डेढ़ चम्मच डाल दिया है इसमें। अब इसको हम ढक्कन लगा के कर लेंगे ब्लेंड। ये मैंने मिक्सी पे लगा दिया है और इसको हम ज़्यादा देर तक नहीं, तीन चार मिनट तक इसको ब्लेंड कर लेंगे, जिससे हमारी कॉफ़ी और कोको पाउडर जो भी है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए अच्छे से ब्लेंड हो रहा है। इसको मिक्स जितना अच्छे से करेंगे उसमें ही अच्छा सा झाग उठेगा। तो मैंने देखिए इसको कर लिया है ब्लेंड। ये हमारा milkshake बनके रेडी हो गया है। अब इसको हम एक ग्लास जार में पोर करेंगे। तो मैंने ये ग्लास ले लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी। देख तो ये मैंने अपने ग्लास में डाल लिया है देखिए। और ये देखिए कितना अच्छा देखने में बना है। बिल्कुल जैसा हम लोग बाहर पीते हैं, बाज़ार में पीते हैं, वैसा ही ये milkshake बनकर रेडी हुआ है। और ये dark chocolate milkshake है। तो ये मैंने थोड़ा सा इसमें सीरम डाल दिया ऊपर से। तो ये मेरा milkshake बनकर हो गया है रेडी। ये देखिए। तो अगर आपको ये milkshake की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे ऐसे ही इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में अपनी। तब तक के लिए खाते रहिए, खिलाते रहिए, खुश रहिए and bye bye, take care.